एक फ्लैट दे विच अग लगन दे नाल सारा कुझी सड़के स्वाह हो गया है दास्तियाई कि अग लगन दे कारणा दा पता नहीं चल सकया है पर अचानक ही अग लगी है जिस दे कारण एक औरत इस फ्लैट दे अंदर ही फास जान दिया है ते गौंडियां दे वलो दरवज तोड़के उसनों मोके दे बचाया गया ता खबर जिरक पूर्ट तो समने आ रही है जिते की फ्लैट दे विच अचानक अग लगी हलाकि जो फ्लैट दा मालिक है ओ अपने बेटे दे नाल हस्पताल दे विच सी ते जीवें उस दी पात्री ने उसनों फोन दे उते सूचना दिती था इस तो बाद उसने गवांडिया नों दस्या पर गवांडिया जट तक पहुंच दे उदो तक काफी देर हो गई सी पर औरत नों कड़ी मशक्कत बाद बचा लिया गया पर फ्लैट जो है उस सारा ही सड़के स्वा हो गया उते ही इस फ्लैट दे मालक दा कहना है कि उसने अपनी खून पसीने दी कमाई दे नार इस फ्लैट नों लिया सी ते खून ए सारा ही सड़के स्वा हो गया उस दा कहना है कि जो इस फ्लैट दे बाहर जो अग पुजा उनवाले यंतर सी ओं कोई भी कम नहीं किता जिस दे कारण ही ए वड़ा नुक्सान होया हाला कि ग अंदर दिया तस्वीरा ने जिससे साफ देखा जा सकता है कि जो फ्लैट है और बुरे त्रीके देना सड़ चुक है अंदर प्या सारा ही समान राक बन गया है एथो तक कि दस्याजार है कि जो एसी सी ओ वी बिलकुल ही पिगल गया ते इस दे नाल ही अंदर दिया ए तस्व नाय बना जकम हो और और आज आँज सुबह साड़े तीन वजए मेरे घर के अंदर अग लगी अ के तो शा चिया तो जो फोन हम उठाए और आग बुजाने कोशिच की लेकिन कोई भी फायाग रेडरेंट कोई भी इसमें नहीं चला इसकी वज़े से मेरे पूरा घर जलके तबाह हो गया आपके वाइप अकेले ते घर पे मेरी वाइप अकेली थी घर पे मैं होस्पिटल में था मेरा बेटा भी होस्पि पूरा समान जलके जिक नहीं बचा है घर के अंदर सब मेर्ट हो गया है कुछ नहीं है घर के अंदर आज के टाइम में अगर आज फायर एडरेंट होते हैं या कुछ भी होते हैं तो साथ मेरा कुछ नुकसान बजज़ता है